नमस्कार। कुछ ऐसी चीजें हैं, ध्यान रखना आप, जो आपके पास वापस लौट कर आएगी। इसलिए आप खर्च करना चाहो ना तो सोच समझ के खर्च करना। पहली बार ये ऐसी चीजें हैं जो खर्च करने पर आपके पास वापस लौट कर आती है। बाकी बहुत सी चीज देखिए, आपने पैसा देखा होगा या कोई अदर आपके पास कोई चीज है उसको खर्च करते हो वो आपके पास लौट के नहीं आती है। लेकिन कुछ एटिकेट्स हैं, कुछ ऐसे बिहेवियर हैं जो आप लोगों से करते हो, आप सामने वाले व्यक्ति से करते हो, लेकिन आपके पास वापस लौट कर आए। इसलिए सोच समझ कर करना। जो भी बिहेवियर, जो भी एटिकेट्स आप खर्च कर रहे हो सामने वाले व्यक्ति पर, सोच समझ के खर्च करना, यह सोचना कि वापस आपके पास ये लौट कर आएगा। इसलिए कैसा एटिकेट्स रखना है, कैसा व्यवहार रखना है, ये आपके ऊपर डिपेंड करेगा। ध्यान रख लेना, वरना तो फिर जब आप जैसा करोगे वैसा ही आपके पास लौट के आएगा, और जब लौट के आएगा तब आपको हो गया यार इसने तो मेरे साथ ऐसा व्यवहार किया, इसने मेरे साथ ऐसा एटिकेट्स रखे यार, क्यों, वाई? क्योंकि आपने भी तो ऐसा ही किया है, आपने भी तो उसके साथ में ऐसे ही एटिकेट्स किए हैं, आपने भी तो उसके साथ ऐसा ही व्यवहार किया है। तो क्या चीजें हैं जो आपके पास लौट कर आती है, यह आपकी पर्सनालिटी के लिए बहुत जरूरी है। अगर आपको अपनी personality development करनी है, आपको अपने एटिकेट्स, आपको अपना व्यवहार अच्छा रखना है, तो इन चीजों पर ध्यान देना। जैसा करोगे वैसा भरोगे, टिट फॉर टेट कहते हैं ना कि जैसा करोगे वैसा भरोगे। तो क्या चीजें आपके पास लौट कर आती है ये देखिए आप। अच्छा सोचिए किसी के प्रति, ध्यान रखना आप, अगर आप किसी के प्रति बुरा सोचते हो ना तो सामने वाला व्यक्ति भी आपके साथ बुरा सोचेगा डेफिनेटली। सोच, थिंकिंग पॉजिटिव रखे किसी के भी प्रति। अच्छा सोचा, नहीं यार वो अच्छा आदमी यार, नहीं यार वो अच्छा करेगा इन फ्यूचर में, उसके लाइफ के लिए हो सकता है। किसी के प्रति आपका चाहे दुश्मन भी क्यों नहीं हो, आपका फ्रेंड हो, रिलेटिव हो, अपनी सोच उसके प्रति अच्छी रखे। सोच अच्छी रखोगे तो क्या होगा, आपके मन में पॉजिटिव थिंकिंग आएगी उसके प्रति, और आपके मन में अच्छे विचार आएंगे उसके प्रति। आप उससे अच्छा बोलोगे, आप उससे अच्छी बात करोगे। अगर आपकी सोच ही अच्छी नहीं होगी उसके प्रति तो आप उससे अच्छा कैसे बोलोगे, आप उससे अच्छा व्यवहार कैसे करोगे। और जब आप ऐसे नहीं करोगे तो सामने वाला भी आपके प्रति वैसे ही सोच रखेगा, सामने वाला भी आपसे वैसे ही बोलेगा, सामने वाला भी आपसे वैसे ही व्यवहार करेगा। तो कहते हैं ना कि किसी का प्रति अच्छा सोचिए, अच्छा सोचोगे तो सामने वाला भी आपके लिए अच्छी सोच रखेगा। अच्छा बोलिए, आप किसी भी व्यक्ति से अच्छी कम्युनिकेशन स्किल्स रखिए, आप किसी व्यक्ति से अच्छा बोलिए, अच्छी कम्युनिकेशन रखिए, अच्छा उसको सम्मान दे, अच्छा उसको ऑनर दे, और हाँ हेलो हाय नमस्ते से बात करें।
अगर आप उससे अच्छा बोलोगे तो सामने वाला व्यक्ति भी आपसे अच्छा बोलेगा। ये चीज अगेन आपके पास लौट कर आएगी। आप उसको तू तड़ाक के बात करोगे तो सामने वाला क्या आपको हेलो हाय नमस्ते और आप करके बोलेगा? नो नेवर। क्यों बोलेगा? जब आप उससे तू तड़ाक की भाषा बोल रहे हो तो वो आपसे डबल तू तड़ाक की भाषा से बात करेगा। ध्यान रखना, मैं आपको डेफिनेटली बात कह रहा हूं, जितना ज्यादा सम्मान आप उसको दोगे ना, उससे कहीं ज्यादा सामने वाला आपको सम्मान देगा। सम्मान की शुरुआत पहले स्वयं से होती है। आप स्वयं दूसरों का सम्मान करोगे ना, तभी आप लोग लोगों का सम्मान करेंगे, दूसरे लोग आपका सम्मान करेंगे। आप उनसे अच्छा बोलोगे तभी वो आपको अच्छा बोलेंगे। तो अच्छा बोलिए, ये चीज हमेशा लौट कर आती है। अच्छा कीजिए, किसी की मदद कीजिए, किसी की हेल्प कीजिए। ध्यान रखना, आप सक्षम हो, आप कैपेबल हो, तो सामने वाला जो कैपेबल नहीं हो, जो सक्षम नहीं हो, उसकी मदद करिए। आप उसकी मदद करेंगे ना तो इन भविष्य में, इन फ्यूचर में वो भी आपकी मदद करेगा। तो इसीलिए अच्छा कीजिए, अच्छा करते रहिए। हर इंसान के साथ में अच्छा, किसी के साथ में भी बुरा मत करना। जाने अनजाने में भी किसी के साथ बुरा मत करना। बुरा करोगे तो बुरा लौट कर आएगा। जितनी कोशिश हो सके अच्छा करते रहिए अपनी तरफ से। अच्छा करेंगे तो अच्छा लौट कर आएगा। तो जितना हो सके अच्छा कीजिए, अच्छा व्यवहार रखिए, अच्छा बिहेवियर रखिए। आप अपने सर्कल में, आप अपने दोस्तों के साथ में, आप अपने रिलेटिव के साथ में, आप अपने फ्रेंड के साथ में, आप अपने समाज में अच्छा बिहेवियर रखेंगे, अच्छा लोगों को मान सम्मान देंगे, तो वही मान सम्मान, वही अच्छा बिहेवियर, वही अच्छे एटिकेट्स आपके पास में लौट आएंगे। ध्यान रखना, इंसान के आगे बढ़ने का सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट रोल क्या होता है? गुड बिहेवियर। अगर आपके अंदर गुड बिहेवियर नहीं है तो आप किसी व्यक्ति को कैसे प्रभावित करोगे, कैसे उसके ऊपर अपना इफेक्ट डालोगे, जब आपके अंदर गुड बिहेवियर नहीं है। First impression is the last impression. जब आप किसी से मिलते हो और अगर आप सामने वाला व्यक्ति आपके बिहेवियर से इंप्रेस हो जाता है तो क्या कहता है, नहीं यार वो आदमी बहुत वेरी नाइस यार, he has a good behaviour in his personality. तो सबसे बड़ी बात यह होती है कि आपका गुड बिहेवियर, अपने अंदर गुड बिहेवियर रखिए और यही गुड बिहेवियर आपके पास वापस लौट कर आएगा। आप उससे अच्छा बिहेवियर करोगे, सामने वाला भी आपसे अच्छा बिहेवियर करेगा। तो ये कुछ बातें हैं जो आपके पास वापस लौट कर आती है। आप जैसे लोगों को ट्रीट करोगे वैसे ही लोग आपसे ट्रीट करेंगे। तो आपको अपनी पर्सनालिटी में डेवलपमेंट करना है, आपको अपनी वैल्यूज बढ़ानी है, आपको अपना सम्मान बनाना है। तो ये चीज़ें आप सोच समझ कर करें लोगों के साथ में, क्योंकि यही चीज़ें आपके पास वापस लौट कर आएगी। ध्यान रखना।